नमस्कार दोस्तों, गैस, एसिडिटी, acid reflux, कब्ज़, Piles और इनके जैसी बहुत सारी पेट से जुड़ी परेशानियों की बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है nux vomica. अगर आप भी इन सभी परेशानियों से जूझ रहे हैं, घर में nux vomica रखी है, तो कैसे इन तकलीफ़ों में nux vomica आपको फ़ायदा देगी, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसीलिए रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो पूरा देखिए ताकि आप जान पाएँ कि nux vomica की सही डोसेज क्या होनी चाहिए, कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और किन लोगों को nux vomica सूट करेगी, किन तरह के सिम्टम्स में nux vomica बहुत ही प्रभावी असर दिखाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ मेरी बात समझ में आए तो थम्स अप देना बिल्कुल मत भूलिएगा और ये जो चैनल है सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए जुड़ते हैं और होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि भाई ये nux vomica है क्या। nux vomica बेसिकली जो बीज होते हैं ना एक पौधे के, उससे बनी दवा है nux vomica. अब ये बीज कहाँ से आते हैं? स्ट्रिचनिन ट्री जो है ये एक ऐसा छोटा सा पेड़ है जो कि आपके साउथ ईस्ट एशिया और इंडिया में बहुतायत में पाया जाता है। इसे कुचला भी बोलते हैं हिंदी के अंदर। ये जो पेड़ है इसके जो तना होता है उसकी जो छाल होती है वो भी हल्की सी पॉइजनस होती है, पत्तियाँ भी हल्की सी पॉइजनस होती हैं और जो इसका फल होता है वो हरे रंग का होता है, धीरे धीरे ऑरेंज कलर में तब्दील हो जाता है। इस फल के अंदर मौजूद जो बीज होते हैं ये भी पॉइजनस होते हैं, फल भी हल्का सा पॉइजनस होता है और उन्हीं बीजों से बनी दवा है nux vomica. तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में बता देते हैं अब आपको कि भैया nux vomica वास्तव में किसे सूट कर सकती है। अब देखिए, अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो कि दिमाग का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर सेंसिटिव हैं, पतले दुबले से हैं, हर समय बैठे रहते हैं, वर्क फ्रॉम होम, आजकल जो कोविड सिचुएशन में वर्क फ्रॉम होम नाम की सिचुएशन पैदा हो गई है कि घर पे रहकर काम कर रहे हैं, आठ आठ दस दस घंटे बैठे रहते हैं, बच्चे आठ आठ दस दस घंटे पढ़ाई करते रहते हैं, दिन में कई कई काफ़ी काफ़ी समय तक अपनी चेयर से नहीं उठते हैं, कोई मतलब नहीं दुनिया जहान में क्या हो रहा है, अपने काम से मतलब है, इरिटेट हो चुके हैं, बहुत सेंसिटिव हो गए हैं, काम कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, हल्की सी भी तेज़ आवाज़, हल्की सी भी तेज़ साउंड बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है, सो रहे हैं तो इतने सेंसिटिव हो चुके हैं सोते हुए कि हल्की सी भी कोई आवाज़ आ जाएगी, कोई लाइट जला देगा, कोई पंखा चला देगा, अगर पंखा बंद है तो कोई एसी में हल्का फुल्के चेंजेस करेगा, फ़ौरन आँख खुल जाएगी, इतनी ज़्यादा ओवर सेंसिटिव हो चुके हैं। चिड़चिड़े, इतने चिड़चिड़े हैं कि पूछिए मत। गुस्सा कितना आता है, बहुत ज़बरदस्त गुस्सा आता है। कंप्लीट तरह के इरिटेबल जो लोग होते हैं जिन्हें वर्क फ्रॉम होम की वजह से तकलीफ़ें हो चुकी हैं, झुंझला चुके हैं या स्टडी फ्रॉम होम की वजह से झुंझला चुके हैं, उनकी बहुत ही अच्छी दवा है nux vomica.
अब अगर आप प्रोफेशन वाइज जाएं तो देखिए, कोई भी बैंकर है जो कि रेगुलरली कई कई घंटे तक बैठा रहता है, जो कॉर्पोरेट्स हैं जहाँ पर रेगुलरली काफ़ी काफ़ी घंटों तक काम करना पड़ता है, जो कॉर्पोरेट्स के मैनेजर्स हैं खासकर, उन लोगों की एक बहुत ही एफिशिएंट दवा है nux vomica. तो अगर आप भीड़ में या अपने ऑफिस में आप डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं कि nux vomica कौन है, तो देख लीजिएगा, जो भी आपका मैनेजर हो या आपका हेड हो, अगर पतला दुबला है, चिड़चिड़ा है, गुस्सैल है, बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, बहुत मेहनती है, बहुत काम करता है, घंटों घंटों काम करता रहता है, फॉल्ट फाइंडर है, बहुत ही जल्दी गलतियां निकालने लग जाता है, बहुत परफेक्शन चाहिए, अपने काम में गलती उसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है, ज़्यादा काम कर लेता है, मेंटल एक्सर्शन बहुत ज़्यादा कर लेता है, तकलीफ़ें होने लग जाती हैं, इसलिए अपने काम को बड़ा लिमिटेड रखता है। खाना खाने के बाद तो उसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है चीज़ें, खाना खाने के बाद कई सारी परेशानियां शुरू हो जाती हैं उसकी, और उसकी इरिटेबलनेस बहुत ज़्यादा हाई है, सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा हाई है, तो हर उस व्यक्ति की दवा है nux vomica. अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो nux vomica की परेशानियां हैं ना, ये इन लोगों के ऊपर बहुत सूटेबल है। तो अगर आप भी वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं या स्टडी फ्रॉम होम कर रहे हैं ना, तो ये nux vomica नाम की दवा आपके घर में ज़रूर रहनी चाहिए, आपकी तकलीफ़ों में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। अब अगला सवाल ये उठता है कि भैया ये nux vomica देनी कैसे है, किन किन सिम्टम्स में आपको प्रिस्क्राइब करनी है। देखिए, अब अगर हम शुरू करें ना, तो ये जो nux vomica का मरीज़ है या जो पेशेंट है ना, उसको गैस की वजह से सब परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं। हो क्या रहा है, वो ओवर सेंसिटिव है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मेंटल लेबर कर रहा है, तो किन किन चीज़ों से परेशानी हो रही है, जब ज़्यादा गुस्सा कर लेता है तो परेशान हो जाता है, ज़्यादा एक्सर्शन ले लेता है तो परेशान हो जाता है, स्मोकिंग करने लग जाता है तो परेशान हो जाता है, ड्रिंकिंग करने लग जाता है तो परेशान हो जाता है। मतलब इन सारी परेशान इन सारी जो चीज़ें हैं ना, इनके आसपास, इन फैक्टर्स के आसपास से ही उसकी परेशानियाँ पैदा होती हैं। ठीक, अब हो क्या रहा है, जब वो ये सब चीज़ें चल रही हैं तो उसकी वजह से बैठने की वजह से या ज़्यादा देर स्टिमुलेंट्स लेने की वजह से या ज़्यादा क्वांटिटी में स्टिमुलेंट लेने की वजह से उसका जो एस जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो हो गया है सेंसिटिव। मतलब बहुत जल्दी गैस बन जाती है, जब गैस बनती है ऊपर को चढ़ जाती है, यानी क्या होगा, गैस्ट्रिक हेडेक। जब आपको गैस बनने लग जाए और गैस की वजह से सरदर्द होने लग जाए, Nux vomica is the medicine. Similarly gas बन रही है, खाना ऊपर को आ रहा है, खट्टी खट्टी डकारें आ रही हैं, पूरा थ्रोट पीछे से जल गया है, गले के अंदर बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे जल चुका है बुरी तरह से, इतना खराश हो रही है, दर्द हो रहा है, सूजन आ रही है और डकारें बार बार ऊपर को आ रही हैं, खाना बार बार ऊपर को आ रहा है, Nux vomica is the medicine. अब क्या हो रहा है, जब आप बहुत देर तक बैठे हैं तो ऐसे क्या होगा, गैस बन गई, गैस बनी तो पेट फूल गया, पेट फूला तो क्या हुआ, आपका जो चेस्ट है ना, चेस्ट की जो सेंटर की हड्डी होती है उसके जस्ट नीचे के एरिया में आपको पेन शुरू हो जाएगा। ऐसा लगेगा वहाँ पे भारीपन हो गया, वो जो भारीपन है ऐसा लग रहा है जहाँ से वहाँ पे वेट आ गया, प्रेशर आ गया। प्रेशर इतना ज़्यादा हो रहा है कि उपकाई, खाना खा लिया, खाना खाने के बाद थोड़ी देर के बाद ही हल्का सा उबकाइयाँ आने लग जाती हैं, डकारे, पहले डकारे आएंगी, खाना ऊपर को आएगा, उबकाइयाँ आएंगी और फिर उसके बाद हालत ये हो जाएगी कि दो तीन घंटे के बाद तो उल्टियाँ आनी शुरू हो जाएंगी। और खासियत है कि अगर nux vomica के मरीज़ ने उल्टी कर दी तो फिर उसे उस तकलीफ़ों में आराम आने लग जाएगा। अब ये हर तरह के पेट के रोगी के लिए एक बहुत ही कॉमन सिचुएशन है कि एसिडिटी में अगर वॉमिटिंग आने लग जाए और वॉमिटिंग से पेशेंट को आराम आ जाए, Nux vomica is the medicine. अब क्या हो रहा है, पेट में भयंकर तरह से एसिडिटी हो रही है और जो एसिडिटी हो रही है ऐसे लग रहा है पेट बिल्कुल जल चुका है, अंदर से गर्म बिल्कुल आग लगी हुई है, वो आग की वजह से लपटें ऊपर तक जा रही हैं और सर तक महसूस हो रही हैं तकलीफ़ें। अब पेट के नीचे उतरिए तो जो आपकी इंटेस्टाइन्स है आते हैं, वहाँ पर क्या हो रहा है कि भाई जैसे ही खाना नीचे पहुँच रहा है तो फिर नीचे परेशानी शुरू हो जा रही है, आंतों में ड्राइनेस हो रही है, आंतों में ड्राइनेस की वजह से क्या हो रहा है, कॉन्स्टिपेशन हो जा रहा है, पानी नहीं पी रहे हैं, बहुत देर तक बैठे हुए हैं, या फिर कॉफ़ी ज़्यादा पी लेते हैं, चाय ज़्यादा पी लेते हैं, स्मोकिंग ज़्यादा कर लेते हैं, अल्कोहल ज़्यादा ले लेते हैं, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारी आंतों में इरिटेशन हो गया है। आंतों में इरिटेशन की वजह से क्या हुआ, आंतों में ड्राइनेस आ गई। अब क्या होगा, कब्ज़, कॉन्स्टिपेशन। कैसा कॉन्स्टिपेशन हो रहा है कि पेशेंट जब पॉटी करने जाता है, स्टूल करने जाता है, तो उसके बाद उसे अनइफेक्चुअल डिज़ायर रहती है और जो स्टूल पास हो रहा है वो अनसेटिस्फैक्ट्री स्टूल है। यानी पेशेंट कह रहा है भैया मैं तो गया पर फ्रेश नहीं हुआ, मतलब मज़ा सा नहीं आया, मैं पॉटी तो गया लेकिन मुझे मज़ा सा नहीं आया, फीलिंग ऑफ फ्रेशनेस नहीं आई मेरे अंदर, लग रहा है फिर से जाना पड़ सकता है। That is the nux vomica case. फिर क्या हो रहा है, उसी कॉन्स्टिपेशन की वजह से या ज़्यादा स्ट्रेनिंग की वजह से उसको जो एनल एरिया है वहाँ पे ड्राइनेस हो रही है, रेडनेस हो रही है और उसके बाद धीरे धीरे करके हेमरॉइड्स डेवलप कर जा रहे हैं, जो कि बाद में आगे बढ़कर जो हेमरॉइड्स है वो बाहर की तरफ प्रोट्रूड कर जाते हैं और प्रोट्रूजन की वजह से फिर मल्टीपल और सारी कंप्लेंट्स होने लग जाती हैं। ये हो गई पेट संबंधी परेशानियां जिसमें nux vomica एक लाजवाब दवा है। केवल पेट में ही नहीं, अब पेट की अगर मसल्स की बात करें ना तो उन मसल्स के लिए भी बहुत ज़रूरी दवा है nux vomica. मसल्स में कैसे, जब आपको पेट संबंधी परेशानियां होंगी इस तरह की, आपका पेट फूला फूला रहेगा, हर समय पेट अजीब सा रहेगा, हर समय दर्द होता रहेगा, दुखन होती रहेगी पेट पे। अगर nux vomica पेशेंट कहता है भैया छुओ मत, मेरे से दूर रहो, मेरे पास कतई मत आओ, क्यों? अगर आप छुओगे ना तो उसका जो पेट है इतना सेंसिटिव है, छूते ही दर्द शुरू हो जाएगा उसके अंदर। और दर्द कैसे होगा, छू रहे हैं, कॉलिक हो रहा है, पूरे समय कॉलिक हो रहा है, यानी वो जो सोरनेस है ना पेट की वो ख़त्म ही नहीं हो रही है, दुखन उसकी ख़त्म नहीं हो रही है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, पेट की जो मसल्स हैं, मांसपेशियाँ हैं, वो वीक हो गई हैं। और जब मांसपेशियाँ वीक हो गई तो क्या है, हर्निया भी हो सकता है उसको। अब अम्बिलिकल हर्निया भी हो सकता है, इंग्वाइनल हर्निया भी हो सकता है, स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया ज़रूरी है पेशेंट के अंदर, स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया ज़रूर हो जाएगा। तो इस तरह की पेट संबंधी परेशानियां जो है वो nux vomica के मरीज़ को हो जाती हैं। जब आप किसी भी तरह का ट्रीटमेंट लेके आते हैं होम्योपैथी के अलावा, सपोज़ आप बहुत सारी आयुर्वेदिक दवा खा के आ गए, बहुत सारी एलोपैथिक दवा खा के आ गए, का कई दिनों तक हॉस्पिटलाइज होके आ गए, उसके बाद क्या होगा, बहुत समय से लगातार दवा खाने की वजह से आपके पेट में हो गई गर्मी। पेशेंट कहता है ना हमारे पास आके पेट में गर्मी हो गई डॉक्टर साहब, बिल्कुल खुश्की हो गई, पेट मेरा ऐसा हो गया है, कुछ भी चीज़ मुझे डाइजेस्ट नहीं हो रही है। क्या हो रहा है, कभी कॉन्स्टिपेशन हो जा रहा है, कभी डायरिया हो जा रहा है, तो ऑल्टरनेट डायरिया कॉन्स्टिपेशन चलता रह रहा है। और ओवर यूज़ ऑफ परगेटिव्स की वजह से, जैसे अब पेशेंट आते हैं हॉस्पिटल में ना, कहते हैं आके कि डॉक्टर साहब ये तो मानते ही नहीं है, हर समय इनकी दारू चलती रहती है, रोज़ इन्हें दो पैक चाहिए ही चाहिए, बिना दो पैक के तो काम ही नहीं होता। कॉर्पोरेट्स आते हैं, सर मान के चलिए लगभग दिन में पाँच से छः सिगरेट तो हमारी बहुत आराम से हो ही जाती है। और क्यों हो जाती हैं?
वो इतना टेंशन रहता है कि हम जाके रिलैक्स हो जाते हैं, दो कश मारते हैं रिलैक्स हो जाते हैं, पर उसके बाद से परेशानी शुरू हो जाती है। या फिर coffee drinkers, tea drinkers, patient आता है, डॉक्टर साहब हम तो दिन में चार चार पाँच पाँच चाय पी लेते हैं। भैया इन सारे तरह के परगेटिव से होने वाली जब पेट की समस्या होने लग जाती है, Nux vomica is the remedy. अब इसके अलावा और किन तकलीफ़ों की दवा है nux vomica? देखिए, अगर आपको बाई चांस पेट में बहुत ज़्यादा प्रेशर लगने लग जा रहा है, उस प्रेशर की वजह से कमर तक में दर्द जा रहा है, बहुत सीवियर बैक एक हो रहा है, Nux vomica is the medicine. इतनी सेंसिटिविटी है आपके जो कमर दर्द की, इतनी सेंसिटिविटी है कि आपको किसी भी चीज़ से परेशानी शुरू हो जा रही है, सडनली एकदम किसी भी तकलीफ़ की वजह से पेन, आपका बैक पेन शुरू हो जा रहा है, Nux vomica is the medicine. अगर आपको पथरी है किडनी के अंदर और रीनल कॉलिक आपको हो जा रहा है किडनी स्टोन की वजह से, सडन बहुत ज़बरदस्त जो आपको किडनी स्टोन का दर्द है और वो आपके जेनाइटल्स तक जा रहा है, Nux vomica is the medicine. अगर आपको रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स है, फॉर एग्जांपल आपको गैस्ट्रिक कफ हो रहा है या आपको सांस फूल जा रही है, गैस्ट्रिक एस्थमा हो रहा है। गैस्ट्रिक एस्थमा का मतलब क्या होता है कि आपको पेट जो था वो फूल गया, एसिडिटी हो गई, उसकी वजह से आपका जो डायफ्राम था वो बहुत ऊपर को चढ़ गया और जो प्रेशर था वो हार्ट के ऊपर और लंग्स के ऊपर दोनों पे महसूस हो रहा है, तो उसकी वजह से सांस फूलने लग जाएगी, घबराहट शुरू हो जाएगी, that is gastric asthmatic attack. Gastric cough भी होने लग जाता है, गैस की वजह से खांसी आने लग जाती है, सूखी सूखी खांसी आने लग जाती है, उसकी भी एक बहुत अच्छी दवा है nux vomica. सेक्सुअल एक्सेस यानी सेक्सुअल कंप्लेंट्स की बहुत ज़रूरी दवा है कि अगर कोई भी स्टूडेंट है जो कि बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन करता है या कोई एडल्ट है जो कि बहुत मल्टीपल पार्टनर्स के साथ में सेक्स करता है, इंटरकोर्स करता है या सेक्सुअल एक्सेस उसके रहते हैं अपने एक सिंगल पार्टनर के संग में, तो भी बहुत इंपॉर्टेंट दवा है nux vomica. इसके अलावा किन चीज़ों में बहुत अच्छा फ़ायदा करती है? इंसोमनिया, नींद ना आने की परेशानी। अभी जो nux vomica का मरीज़ है ना, तीन बजे के बाद तो भैया सो ही नहीं सकता, इसके संग कुछ परेशानी है, क्योंकि तीन बजे के बाद उसको परेशानी शुरू हो जाएगी। जो रात में खाना खाया है वो तीन बजे के बाद उसे परेशान करेगा। सुबह जब मरीज़ सो के उठेगा तो भैया सुबह उठने के बाद तो उसे बहुत ही दिक्कत होती है, बार बार उसे जो है अजीब अजीब सा महसूस होगा, उबकाई सी आएगी, डकारे सी आएंगी बुरी तरह से, इरेक्टेशन आएगा, सब खाना ऊपर को आएगा और फिर उसके बाद तो वॉमिटिंग हो ही जाएगी। और इसी वजह से उसको इंसोमनिया होता है, उसको नींद नहीं आती, इसी डर की है तो डर की वजह से नहीं आती, या सेंसिटिविटी की वजह से नहीं आती जो वो ओवर सेंसिटिव है, या पेट से जुड़ी परेशानी की वजह से नहीं आती। तो इन सभी तकलीफ़ों को जो मैंने आपको बताया है उसमें nux vomica लाजवाब दवा है। कुछ चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी nux vomica प्रेस्क्राइब करने से पहले कि देखो भैया, रात को तीन बजे के बाद परेशानी ज़रूर होगी, सुबह उठने के बाद परेशानी ज़रूर होगी। इतना ओवर सेंसिटिव है कि हल्की सी भी तेज़ आवाज़, हल्का सा भी तेज़ साउंड, हल्की सी भी तेज़ लाइट, हल्का सा भी तेज़ पंखा, हल्का सा भी टेम्परेचर चेंज बर्दाश्त नहीं है उसको, उसको उससे दिक्कत होनी ही होनी है। बहुत इरिटेबल है और हमेशा किन किन चीज़ों से दिक्कत आएगी? गुस्से से। गुस्सा बड़ा गंदा है nux vomica का, बहुत बदतमीज है गुस्से में, उसे बिल्कुल नहीं दिखता कौन है मेरे आसपास, बहुत सारी परेशानियां कॉज करता है गुस्से में वो, और गुस्से की वजह से ही उसे दिक्कतें होनी शुरू होती हैं। इसी तरह work from home, sedentary lifestyle वाले, लगातार बैठने वाले लोगों की बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है nux vomica, उन्हीं से उन्हें दिक्कतें भी शुरू होती हैं। nux vomica का पेशेंट अगर थोड़ी देर सो लेगा तो सोने से उसको आराम आ जाएगा, थोड़ा बहुत टहल लेगा तो टहलने से उसको आराम आ जाएगा, थोड़ा सा एकांत में रहेगा, एकांत में उसको आराम आ जाएगा, तभी उसकी चीज़ें सुधरती हैं। अब अगला सवाल उठता है डोसेज। क्या डोसेज रखें और किस तरह से Nux Vomica इस्तेमाल करें, कौन सी पोटेंसी में करें कि बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट्स आएँ। देखिए, हमेशा ध्यान रखिए Nux Vomica 30 पोटेंसी में अपने घर में रखिए, 30 से ऊपर आपको रखने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको जो मैंने कंप्लेंट्स बताई हैं ये कंप्लेंट्स हो रही हैं, इमरजेंसी सिचुएशन है, Nux Vomica 30 आप 5 बूंद आधा कप पानी में डाल के 15-15 मिनट पे इस्तेमाल करिए, आपको ऑटोमेटिकली 4 से 5 खुराक में आराम आ जाएगा। अगर आप रेगुलर आपको तकलीफ़ें रहती हैं, वर्क फ्रॉम होम है, स्टूडेंट फ्रॉम होम है, सुबह शाम इस्तेमाल करिए। अगर आप थोड़े से ज़्यादा एज ग्रुप के पेशेंट हैं, सपोज़ आप 45 प्लस एज ग्रुप के पेशेंट हैं जिनमें ये सब परेशानियाँ रेगुलरली रहती हैं, बहुत समय से कब्ज़ की दिक्कत है या आपको Piles की परेशानी है, बार बार प्रोट्रूड कर जा रही है, पेनफुल हो जा रहा है या बार बार गैस की प्रॉब्लम है, रेगुलरली Nux Vomica 30 खाना खाने के आधे घंटे के बाद दिन में 3 बार के हिसाब से इस्तेमाल करिए, आपको इंप्रूवमेंट आएगा। देखिए, बहुत सारी बुक्स के अंदर, बहुत सारे लिटरेचर में मेंशन्ड है Nux Vomica रात में लेनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट दवा है। मैं भी इस बात से बिल्कुल राफ्ता रखता हूँ, Nux Vomica 30 जो है वो नाइट में यूज़ होने वाली ज़्यादा बेटर रेमेडी है, लेकिन ये डॉक्टरी परामर्श के संग में एक अच्छी पोटेंसी में या 200 या 1 M as per the recommendation of doctor he use होनी चाहिए। सेल्फ मेडिकेशन में सेफर डोसेज में 30 पोटेंसी के हिसाब से ही इस्तेमाल करें, आपको हमेशा बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट्स मिलेंगे। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में Nux Vomica से जुड़ी कुछ ऐसी बातें आपको बताई हैं जिससे कि अगर आप Nux Vomica अपने घर में यूज़ करेंगे ना, रखेंगे Nux Vomica, आपको 100% आपकी पेट संबंधी परेशानियों में आराम ज़रूर आएगा। तो I hope कि मेरी बातों से आप संतुष्ट होंगे, आप भी चाहेंगे Nux Vomica से फ़ायदा उठाना, उसे इस्तेमाल करना। और अगर आप संतुष्ट हैं, आप चाहते हैं मुझे बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट्स मिलें, तो पहले ना ये जो चैनल है ना इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम और हम और आप मिलकर पब्लिक इमेज, होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करें। और ये जो वीडियो है बहुत ध्यान से बनाई है, आप लोगों की मदद के लिए बनाई है, तो प्लीज़ थम्स अप देना बिल्कुल मत भूलिए। मेरी तरफ से इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नमस्कार, thank you.